दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं V H news, मैं आपके साथ हेमंत। चीन के सहारे अपनी नैया पार लगाने के लिए पाकिस्तान अक्सर चीन के पीछे खड़ा हो जाता है, उसकी आड़ में छुप जाता है खुद को बचाने के लिए। लेकिन हैरानी इस बात को लेकर है कि चीन ही वो देश है जहां पिछले कई सालों से मुसलमान बेटियों और मुस्लिमों पर अत्याचार की खबरें सामने आती रही हैं। चीन वीगर मुसलमानों की धार्मिक परंपराओं को खत्म करने के लिए उनको हान चीनी संस्कृति में ढालना चाहता है। इसी को लेकर एक बार फिर से अत्याचार की खबर आई। अफसोस लेकिन इस बात का है कि इस्लामिक देश हमेशा की तरह खामोश है, क्योंकि एक बार फिर से मुस्लिमों के अत्याचार का मामला जो सामने आया है, जिसमें कई मौलवियों को जेल भेजा गया। न केवल जेल भेजा गया बल्कि कई मौलवियों की तो इस सजा में जान तक चली गई। दो हज़ार नौ से ही चरमपंथ के खिलाफ कथित जंग का खेल चीन खेल रहा है। इस जंग में तेजी तब आ जाती है जब दो हज़ार चौदह में चीन के एक रेलवे स्टेशन पर बम धमाका होता है और फिर इसको इस्लामी अलगाववाद का नाम दे दिया जाता है। तब से यहां पर मुसलमानों के खिलाफ कई उत्पीड़न के मामले सामने आते रहे। इसी कड़ी में खबर सामने आई और वो ये कि चीन अब वीगर मुसलमान इलाकों में मौलवियों पर कस रहा है अपना शिकंजा। कैसे? दरअसल रिपोर्ट बताती है कि चीन ने शिनजियांग क्षेत्र में साल दो हज़ार चौदह में अब तक कम से कम छह सौ तीस इमाम और अन्य मुस्लिम धर्मगुरुओं हस्तियों को कैद कर लिया या हिरासत में ले लिया। वीगर मानवाधिकार प्रोजेक्ट यानी कि U H R P से मिली जानकारी के मुताबिक इस बात के भी प्रमाण दिए गए हैं कि हिरासत में या उसके कुछ ही समय के बाद अठारह मौलवियों की मौत हो गई। हिरासत में लिए गए कई मौलवियों पर चरमपंथ का प्रचार करने का, सामाजिक व्यवस्था को बिगाड़ने का और भीड़ को जुटाने का जैसे गंभीर आरोप लगे थे। लेकिन उनके रिश्तेदार ये मानते हैं, ये कहते हैं कि मौलवियों पर लगे आरोपों के पीछे असली अपराध अमूमन ये होता है कि वो धार्मिक उपदेश देना, प्रार्थना समूह बुलाना या एक इमाम के तौर पर काम करना, ये स्थितियां हैं, इस वजह से उन पर एक कार्रवाई हो रही है। हम आपको बता दें कि वहां ऐसे मामले लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। चीन ये मानने को कभी तैयार हुआ नहीं। इसके पीछे का कारण यह भी कि तुर्की को छोड़कर अरब कंट्री वीगर मुसलमानों के लिए आवाज नहीं उठा पाते। चीन इस आरोपों से इनकार करता रहता है। उसका कहना है कि शिनजियांग में तथाकथित पुनः शिक्षा शिविरों के मकसद को वीगर और अन्य मुस्लिम अल्पसंख्यकों में चरमपंथ को खत्म करना हम बताते हैं, लेकिन ऐसा ये मानते नहीं। आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों है, तो शिनजियांग में दस लाख से भी ज्यादा वीगर और अन्य मुसलमानों को हिरासत में लिया गया है। शिनजियांग उत्तर पश्चिमी चीन का एक बड़ा इलाका है। तुर्क मूल के मुसलमान यहाँ रहते हैं। चीन पर इस इलाके में मानवाधिकार हनन का आरोप भी लगा है, जिसमें नसबंदी है, रेप है, ये तमाम आरोप शामिल हैं। शिनजियांग में हिरासत में लिए गए अधिकतर लोगों का पुनः शिक्षा शिविरों में भेज दिया जाता है। ये एक तरह का जेल है और यहाँ पर जेल जैसे शिविर हैं। बिना आरोपों के अनिश्चितकाल तक इनको कैद कर दिया जाता है। यूं तो चीन के उत्तर पश्चिमी इलाके में तुर्क मूल के लोगों को निशाना बनाना कोई नई बात नहीं, मुस्लिम अल्पसंख्यकों ने उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ सत्तर के बीच में लंबे समय तक दमन झेला। कुरान जलाई गई, मस्जिदें, कब्रिस्तान तोड़े गए और पारंपरिक कपड़ों और हेयर स्टाइल पर भी पाबंदियां लगा दी। उन्नीस सौ अस्सी की अगर बात करें तो फिर वापस पुनरुद्धार हुआ, तोड़ी गई मस्जिदों को बनाया गया और नई मस्जिदें बनाई गईं, लेकिन धार्मिक त्योहारों की इजाज़त फिर दी। इमाम और अन्य जाने माने लोगों को यात्रा की अनुमति दी, लेकिन प्रमुख वीगर विद्वान मोहम्मद सरिया हाजिम ने कुरान का पहला पहली बार वीगर में अनुवाद भी वहां किया। और फिर उन्नीस सौ नब्बे में शिनजियांग के बरेन शहर में वीगर चरमपंथियों की हिंसा बढ़ने से चीन ने सख्ती बरतनी शुरू कर दी। प्रशासन इमामों को समुदाय के प्रभावी लोगों के तौर पर देखता रहा। देश के प्रति बार बार अपनी निष्ठा उन लोगों को जाहिर करनी पड़ी और वो हाल आज तक चल रहा है। यानी एक बार फिर से चीन में वीगर मुसलमानों को निष्ठा को लेकर सवाल जो खड़े हुए वो ऐसे कि उनके साथ चीन सही व्यवहार अब करता नहीं, उनको और ज़्यादा प्रताड़ित करता है। हालांकि ये खबरें खुले तौर पर कभी सामने नहीं आ पाती और यही वजह है कि उनकी आवाज़ दब जाती है। इसको लेकर आप क्या सोच रहे हैं? चीन में मुसलमानों को लेकर व्यवहार जो चल रहा है, इस पर क्या आपकी राय है? जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। वी एच news को सब्सक्राइब करना न भूलें। नमस्कार।